Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी पैटर्न है ये बनाने में। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। जेंट्स sweater में ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छी लगेगी। ये पैटर्न बनाने के लिए हमको टेन के मल्टीपल फंदे चाहिए होंगे, प्लस टू हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। दो फंदे जो एक्स्ट्रा हम ले रहे हैं वो एज स्टिच के लिए, आप चाहें तो उसको नहीं भी रख सकती हैं। तो ये है हमारा राइट साइड इस तरीके से, और ये है इसका रॉन्ग साइड, देखिए ऐसे। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। टेन के मल्टीपल फंदे प्लस टू एक्स्ट्रा, और ये डिज़ाइन जो हमारा एक प्रॉपर सेट है वो बीस सिलाइयों में जाके कंप्लीट होगा। लेकिन बेसिकली ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है और ये चार सिलाई के बाद बस पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो जाता है, बाकी सब सेम रहता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ten plus ten plus ten plus two extra करके टोटल थर्टी टू फंदे ले लिए हैं। पहली सिलाई से हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। पहली सिलाई राइट साइड से। तो ये देखिए, ये हमारा एज स्टिच, इसको ऐसे ही उतार लेंगे बिना बुने, ऊन अपनी तरफ करेंगे और एक, दो, तीन और ये चार, ये हमारे उल्टे फंदे, ऊन पीछे करेंगे। और इसके बाद देखिए ये जो हमारा पैटर्न है, यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, इस चौथे फंदे को हमको आगे लाना है। तो आपको जैसे इजी लगे आप वैसे इसको कर सकती हैं। ये चारों फंदे ऐसे सिलाई पर से निकाल लेंगे और इन तीन फंदों को हम सबसे पहले अपने इस लेफ्ट वाली सिलाई पर चढ़ा लेंगे और ये जो चौथा फंदा है इसको हम लाएंगे ऐसे आगे और सबसे पहले इसको हम बीनेंगे सीधा। इसके बाद इन तीनों फंदों को भी हम सीधा बिन लेंगे। ये हो गए चार फंदे और प्लस दो और, यानी टोटल छह फंदे। तो ये हमारा जो है दस फंदा, देखिए यही हमारा रिपीट पैटर्न है, इसी को हम रिपीट करते जाएंगे। ऊन अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, ऊन पीछे करेंगे। अब ये छह फंदों में हमारा पैटर्न बनेगा, ये जो हमने यहाँ बनाया है। तो छह फंदों के लिए सबसे पहले ये चौथा फंदा जो हमारा है इसको हम आगे लाएंगे और उसके बाद पांचों फंदों को हम सीधा बीनेंगे। तो उसके लिए आप चाहें तो पहले इसको ले लीजिए, फिर इन तीन फंदों को उतार दीजिए, या सबसे इजी है आप इन चारों फंदों को ऐसे सिलाई पर से निकाल लीजिए। अब एक, दो, तीन ये पहले चढ़ा लेंगे और इसको ला देंगे हम सबसे आगे। और ये देखिए अब यहाँ से इस फंदे को लेते हुए टोटल छह फंदे हम सीधे बीनेंगे। तो ये हमने आगे लिया है, इस तरीके से इसको सीधा बीनेंगे। इसके बाद देखिए ये पहला फंदा, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः हो गया दस फंदा। एक बार फिर से ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन और ये चार उल्टा, ऊन पीछे। और अब देखिए ये लास्ट का एज स्टिच छोड़ देंगे, फिर हमारा ये जो छह फंदा है चौथे फंदे को आगे लाके फिर हम छह फंदे सीधे बीनेंगे। तो इसके लिए ये चार फंदे हम सिलाई पर से निकाल लेंगे। इन तीन फंदों को हम पहले ले लेंगे अपने लेफ्ट हैंड की सिलाई पे और ये जो चौथा फंदा है इसको लाएंगे आगे और इस चौथे फंदे को पहला फंदा गिनते हुए टोटल छह फंदे हम सीधे बीनेंगे। तो इसको सबसे पहले देखिए सीधा, तो ये हो गया एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। एज स्टिच हमारा जो है वो सीधा। अब ये हो गई हमारी पहली सिलाई। दूसरी सिलाई देखिए हमारे फंदे जैसे हैं, जो सीधा है उसको सीधा बीनेंगे, जो उल्टा है उसको हम उल्टा बीनेंगे। तो ये पहला फंदा हम उतार लेंगे। इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे उल्टे, ऊन पीछे और चार फंदे सीधे। तो देखिए दो, तीन, चार। अब इस एज स्टिच को छोड़ के देखिए छह फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, इसी को हम रिपीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः उल्टे फंदे और एक, दो, तीन, चार सीधे हो गया दस फंदा। फिर ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः उल्टे फंदे, ऊन पीछे, एक, दो, तीन, चार सीधे और एज स्टिच हमारा उल्टा। ये हो गई हमारी दो सिलाई। तीसरी सिलाई पूरा सीधा सीधा, तो पहला फंदा उतार के इसको हम पूरा सीधा सीधा बिन देंगे इस तरह से। तीसरी सिलाई पूरा सीधा सीधा, इस तरीके से पूरा सीधा।
ये देखिए, चौथी सिलाई पूरा उल्टा उल्टा, पहला फंदा उतार लेंगे बिना बुने और सारे फंदों को इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन देंगे। तो यही चार सिलाई बेसिकली हमारा पैटर्न है, लेकिन चार सिलाई के बाद फंदे थोड़े से चेंज हो जाएंगे, पैटर्न हमारा सेम रहेगा। तो ये चौथी सिलाई पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए, ये हो गई हमारी चार सिलाई। दो सिलाई में हमने डिजाइन डाला और दो सिलाई हमने सादा बिन लिया। अब पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसको हम उतार लेंगे, इसको कुछ नहीं करना। अब ये जो चार फंदे हमारे थे उसमें से हम अब इस बार सिर्फ दो फंदे उल्टे बिनेंगे। ये देखिए, ऊन पीछे करेंगे और अब यहाँ से हम छह फंदे काउंट करेंगे। तो ये जो दो फंदे हमारा जो डिजाइन है वो इधर आता जाएगा चार सिलाई के बाद। तो ये देखिए, अब एक दो तीन चार पाँच छः ये फंदा काउंट करेंगे। अब चौथे फंदे को हमको आगे लाना है, तो ये चार फंदे सिलाई पर से निकाल के तीन फंदे पहले चढ़ा लेंगे, इसको चौथे फंदे को आगे लाएंगे और यहाँ से हम एक दो तीन चार पाँच और ये छः। देखिए अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। देखिए ये दो फंदे हमारे बचे सीधे, अब यहाँ से हम चार उल्टा करेंगे तो एक दो तीन चार, ये उल्टे फंदे ऊन पीछे। अब एक बार फिर देखिए, ये तीन और ये तीन, छह फंदे हमारे इस पैटर्न में आएंगे और ये दो फंदा जो बचेगा ये हमारा चला जाएगा उल्टे फंदे में। ये जो दो बचा यहाँ पे देखिए, इसको हमने सीधे में काउंट कर लिया। तो अब फिर से चौथा फंदा हम आगे लाएंगे, ये ऐसे, और इसको हम एक दो तीन चार पाँच और ये देखिए छः। एक बार फिर से हमारा रिपीट पैटर्न, तो एक दो तीन और ये चार उल्टा फंदा ऊन पीछे। अब यहाँ से छह फंदे, तो ये चौथा फंदा हम आगे लाएंगे, तीन फंदों को चढ़ा लेंगे फिर से उसी सिलाई पे और ये चौथा फंदा आगे। तो अब एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब दो फंदे हमने यहाँ पे कम कर दिए, तो ये दो फंदे जो है वो अब यहाँ आ जाएंगे लास्ट में। तो ये हम कर लेंगे दो उल्टा फंदा और लास्ट में एज स्टिच सीधा।
तो बस ये याद रखिएगा कि यहाँ से जो दो फंदे हम कम कर रहे हैं वो यहाँ पे दो फंदा हमारा जुड़ता जाएगा। रॉन्ग साइड से जो फंदे जैसे हैं तो पहला फंदा स्किप कर लेंगे और दो सीधा बीनेंगे, जो हमने लास्ट में दो उल्टा बीना था। ऊन अपनी तरफ, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, उल्टा, एक दो तीन और ये चार सीधा, ऊन अपनी तरफ, एक दो तीन चार पाँच और ये छः उल्टा फंदा, एक दो तीन और चार सीधा, फिर एक दो तीन चार पाँच छः और लास्ट का दो उल्टा, ऊन अपनी तरफ, एज स्टिच उल्टा। तो ये देखिए इस तरीके से पैटर्न डालते समय जो फंदे हमारे राइट साइड में सीधे हैं वो रॉन्ग साइड में उल्टे हो जाएंगे और जो उल्टे फंदे हैं रॉन्ग साइड में सीधे हो जाएंगे। तो ये हो गई हमारी छः सिलाई, सातवीं और आठवीं सिलाई सीधा, ये राइट साइड से सीधा सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा उल्टा इसको हम बना लेंगे। ये देखिए ये हो गई हमारी आठ सिलाई। नौवीं सिलाई फिर से पहली सिलाई की ही तरह, लेकिन अब इस बार देखिए ये हम बस पहला फंदा उतारेंगे और ये जो दो उल्टा हमने बीना था अब यहाँ से हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे, यानी छः फंदा काउंट करेंगे। तो दो चार और ये छः, तो अब ये चौथा फंदा आगे लाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये एक दो और ये तीन, इसको हम फिर से उसी सिलाई पे चढ़ा लेंगे और ये चौथे फंदे को हम आगे लाएंगे। तो ये एक दो तीन चार पाँच और ये छः। तो हर चार सिलाई के बाद दो फंदे हमारा डिजाइन इधर आ जाएगा और अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। तो एक दो तीन चार और एक बार फिर से देखिए छठवां फंदा, छह फंदा हमारा है, तो ये चौथा फंदा हम आगे लाएंगे इस तरह से और यहाँ से छह फंदे हम सीधे बीनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, फिर एक दो तीन और ये चार उल्टा उन पीछे। फिर से देखिए चौथा फंदा आगे लाएंगे, ये इस तरीके से इसको ये आगे इसको सीधा बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और चार, एक, दो, तीन और ये चार हो गया उल्टा, लास्ट में सीधा। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे हमने ये छः फंदे का पैटर्न डाला, इसके बाद चार सिलाई के बाद यहाँ दो उल्टा हुआ, अब चार सिलाई के बाद यहाँ चार उल्टा हो गया। रॉन्ग साइड में सेम पहला फंदा उतार के उन पीछे करेंगे और चार उल सीधे फंदे और छः उल्टे फंदे, ये चार सीधे छः उल्टे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर उन पीछे एक, दो, तीन, चार सीधे और ऊन अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः उल्टे फंदे, एक, दो, तीन, चार सीधे और यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये एज स्टिच। ये हो गया देखिए। अब ग्यारहवीं और बारहवीं सिलाई फिर से बिल्कुल सादा, पहला फंदा उतार के पूरा सीधा सीधा और बारहवीं सिलाई पूरा उल्टा उल्टा, इसको कर लेते हैं। ये देखिए अब हमारा किनारे पे देखिए ये जो छह फंदा बचा है, तो अब हम ये वाली डिजाइन नहीं बनाएंगे, क्योंकि यहाँ से अब हम चार फंदा काउंट करेंगे तो हमारा दो फंदा आगे प्लस करने के लिए नहीं है, क्योंकि दो दो फंदे हम आगे जा रहे हैं। तो यहाँ से अब हम सिर्फ पहला फंदा स्किप करके चार सीधे बिनेंगे, तो एक, दो, तीन, चार, क्योंकि ये दो दो फंदे हमारा राइट साइड को डिजाइन जा रहा है, तो अब यहाँ पे हमारा फंदा नहीं है इस डिजाइन को बनाने के लिए। तो अब इसके बाद हम एक, दो, तीन और ये चार उल्टा ऊन पीछे करेंगे और अब यहाँ से ये देखिए चार उल्टा, यहाँ से रिपीट पैटर्न हमारा स्टार्ट होगा। और अब ये यहाँ पे चौथा फंदा हम आगे लाएंगे। तो ये है तेरहवीं सिलाई, इस तरीके से देखिए पाँच, छः, अब यहाँ से चार उल्टा, फिर से यहाँ पे ये देखिए ये जो हमने ये डिजाइन यहाँ पे ख़त्म किया, इसके बाद से ये चार उल्टा और ये छः सीधे फंदे जिसमें हमने अपना डिजाइन डाला है, ये हमारा रिपीट पैटर्न है। फिर से हमने चार उल्टा कर लिया और अब ये चौथा फंदा आगे लाएंगे। ये है हमारी तेरहवीं सिलाई यानी कि थर्टींथ रो। तो ये देखिए छः सीधा। अब यहाँ पे एक, दो, तीन और चार उल्टा फंदा ऊन पीछे। अब ये देखिए जो दो यहाँ पे हमारा फंदा कम हुआ सीधा, अब ये यहाँ पे दो सीधा हो जाएगा। जैसा कि मैंने फर्स्ट टाइम पे आपको बताया कि जैसे जैसे हमारा डिजाइन इधर को राइट साइड को जाता जाएगा, जो ये दो फंदे यहाँ कम होंगे वो दो फंदे यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो ये दो सीधे फंदे हमारे कम हुए, यहाँ हमने दो ऐड कर दिए। अब रॉन्ग साइड से सेम हमारा बनेगा, ये जो दो सीधा हमने बिना था राइट साइड से, अब रॉन्ग साइड से ये दो उल्टा, और अब एक, दो, तीन, चार ये सीधा। अब छः उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, उन पीछे एक, दो, तीन, चार सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः उल्टा, और एक, दो, तीन, चार सीधा। लास्ट में एक, दो, तीन, चार उल्टा फंदा और एज स्टिच भी उल्टा। तो ये हो गई हमारी चौदह सिलाई। पंद्रहवीं और सोलहवीं सिलाई फिर से सादा सादा, सीधा और उल्टा। तो इसको हम बना लेते हैं। अब देखिए, अब इस बार हम सिर्फ दो सीधा बीनेंगे, यहाँ से चार उल्टा कर लेंगे और सेम डिजाइन को बना लेंगे। तो अब इस तरीके से देखिए, ये बिनते बिनते हमारा ये लास्ट में ये दो बचेगा बीस सिलाई कंप्लीट होने के बाद। फिर इसके बाद हम दो सिलाई ये जो सादा कर लेंगे, इसके बाद जब हम इक्कीसवीं सिलाई में अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो फिर से पहली सिलाई हमारी रिपीट होगी। देखिए चार उल्टा और फिर ये छह फंदे की डिजाइन। तो इस तरीके से ये जो हमारा पैटर्न है, जब चार उल्टा छः सीधा जब हम स्टार्टिंग से बनाना स्टार्ट करते हैं तो बीस सिलाई होने तक हमारा ये जो फंदा है पूरा खत्म हो जाएगा। इक्कीसवीं सिलाई में हमारा फिर से ये चार उल्टा छः सीधा का पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा। तो अब इसके आगे ये बस यही है। देखिए अब इस बार हम करेंगे तो सिर्फ दो सीधा बीनेंगे और ये दो फंदे उल्टे में आ जाएगा। तो अब यहाँ से अभी मैं डिजाइन नहीं बता रही हूँ। टोटल बीस सिलाई का हमारा पैटर्न है, सेम चार चार सिलाई का पैटर्न है, बस हर चार सिलाई के बाद दो फंदे हमारे राइट साइड को खिसकते जाएंगे। तो इस तरीके से हमारा ये पैटर्न ऐसे बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, ये है हमारा पैटर्न। मुझे उम्मीद है कि ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको ये पैटर्न पसंद आता है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।